नमस्कार, मैं रेणुका दत्ता ghar junction के इस सेगमेंट में आपका स्वागत करती हूँ। तो आज हम आए हैं siyara elite project पे, जो कि बहुत ब्यूटीफुल और लग्जरियस प्रोजेक्ट है। पर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने ghar junction के इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, ताकि आपको हमारे पुराने और नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं प्रोजेक्ट का फ्लोर चार्ट, 1 BHK, 2 BHK, इसके बारे में हम जानने वाले हैं, फैसिलिटीज़, एमिनिटीज़ जो इस प्रोजेक्ट में आपको मिलने वाली है। और एक इम्पॉर्टेंट चीज़, जो लोग थाने घोड़बंदर पे फ्लैट्स देख रहे हैं या प्रोजेक्ट देख रहे हैं, उनके लिए ये वीडियो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी ये वीडियोस अंत तक ज़रूर देखिएगा और इस वीडियो में उनके लिए एक प्लस पॉइंट है। तो चलिए इस प्रोजेक्ट को एक्सप्लोर करते हैं और क्या वो प्लस पॉइंट है जानते हैं। चलिए चलिए जानते हैं शक्ति ग्रुप्स के बारे में। शक्ति ग्रुप जो है 20 साल से जो है logistic plus real estate industry में है। इनके जो है कल्याण बाईपास, कल्याण भिवंडी, यहाँ पे जो है बहुत सारे ऑनगोइंग और अपकमिंग प्रोजेक्ट्स है। तो चलिए जानते हैं इनके ऑनगोइंग प्रोजेक्ट्स के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, सिद्धि विनायक जो है इनका ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है। KR Heights इनका ऑलमोस्ट जो है प्रोजेक्ट बन चुका है। और यहाँ पे देख सकते हैं सियारा फॉर्चून, ये इनका ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है। सियारा आइकॉन ये इनका ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है। siyara elite ये इनका ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है। और आज हम इस वीडियो में सियारा इलाइट्स को कवर करने वाले हैं। चलिए जानते हैं इनके अपकमिंग प्रोजेक्ट में, जिसमें से एक है सियारा होम्स। सियारा होम्स जो है टाउनशिप प्रोजेक्ट है और ये 25 बिल्डिंग्स का प्रोजेक्ट है। इसके अलावा इनके यार फेस टू फेस प्रोजेक्ट है, ओम साई अपकमिंग प्रोजेक्ट्स हैं इनके। चलिए जानते हैं प्रोजेक्ट की एमिनिटीज़ के बारे में।
जो एमिनिटीज़ है वो ग्राउंड प्लस रूफटॉप एमिनिटीज़ है। आपको ग्राउंड में जो है children's play area, senior citizen area है और रूफटॉप में जो है आपको क्लब हाउस है। क्लब हाउस में आपको gym, yoga, meditation room, walking pathway और सिटिंग लाउंज अवेलेबल है और ऐसी बहुत सारी एमिनिटीज़ यहाँ पे आपको अवेलेबल है। तो आप अभी सोच रहे होंगे कि मैंने प्रोजेक्ट में इतना सब तो आपको बता दिया, बट सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैंने नहीं बताई, कनेक्टिविटी, राइट। तो चलिए जानते हैं प्रोजेक्ट के सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट कनेक्टिविटी के बारे में। तो अगर हम यहाँ पे कनेक्टिविटी की बात करें तो मेट्रो 5 जो है आपको यहाँ से वॉकिंग डिस्टेंस पे है। जो गोवई मेट्रो स्टेशन है और रांजोली मेट्रो स्टेशन है वो आपको सिर्फ और सिर्फ वॉकिंग डिस्टेंस पे अवेलेबल हो जाता है। और सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़, आपके प्रोजेक्ट के इस प्रोजेक्ट के एग्जैक्टली सामने आपको 6 लेन हाईवे है और मुंबई नासिक हाईवे 8 लेन हाईवे भी यहाँ से आपको बहुत ज़्यादा नज़दीक है। और इससे और ज़्यादा आपको बेनिफिट वाली बात बताऊँ कनेक्टिविटी के बारे में, तो इसमें जो है आपको कल्याण स्टेशन जो है सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट की दूरी पर है। भिवंडी स्टेशन भी आपको सिर्फ और सिर्फ 10 से 15 मिनट की दूरी पर है। मेट्रो स्टेशन 2 मिनट की दूरी पर है। अगर मैं कनेक्टिविटी में आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ बताऊँ तो यहाँ पे 360 डिग्री कनेक्टिविटी है, जो कि आपको सेंट्रल, वेस्टर्न और हर्बल से कनेक्ट करती है। तो कनेक्टिविटी के बारे में अगर देखा जाए तो ये सबसे ज़्यादा अच्छा और सबसे बढ़िया प्रोजेक्ट है। तो चलिए जानते हैं फैसिलिटीज़ के बारे में। तो फैसिलिटीज़ की अगर बात की जाए तो आपको यहाँ पे 10 मिनट के रेडियस पे सब फैसिलिटीज़ अवेलेबल हो जाती है। फैसिलिटीज़ जैसे कि school, college, bank, hospital, ATMs, petrol pump, CNG pumps आपको यहाँ पे वॉकिंग डिस्टेंस पे भी अवेलेबल है। अगर फैसिलिटीज़ की बात की जाए तो ये प्रोजेक्ट सबसे ज़्यादा कन्वीनियंट है। तो हमने शक्ति ग्रुप के बारे में पूरी जानकारी तो ले ली, चलिए जानते हैं Siyara elites project के बारे में। Siyara elite project जो है 18 स्टोरी राइट का टावर है, जिसमें जो है आपको ग्राउंड प्लस 3 तक कमर्शियल आते हैं और जो कमर्शियल की पार्किंग है वो आपको फ्रंट साइड में होती है। और आपको जो है ग्राउंड प्लस 3 के बाद आपका रेसिडेंशियल स्टार्ट हो जाएगा। रेसिडेंशियल की जो पार्किंग है वो एम्पल पार्किंग है जो आपको बिल्डिंग के बैक साइड में अवेलेबल हो जाएगी और आपको रूफटॉप पूरी एमिनिटीज़ मिलती है। तो अभी मैं बात करना चाहूँगी उन लोगों से जो थाने घोड़बंदर साइड में प्रॉपर्टी देख रहे हैं या रेसिडेंशियल देख रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगी, इस पे आप एक ज़रूर सेकेंड थॉट दीजिएगा जब भी आप ये प्रोजेक्ट के बारे में जान लोगे। तो मैं आपको बताना चाहूँगी इस प्रोजेक्ट में अपकमिंग मेट्रो स्टेशन सिर्फ और सिर्फ आपको वॉकिंग डिस्टेंस पे है, जिससे आपको थाने बस 15 से 20 मिनट की दूरी पर हो जाता है। तो डबल इन्वेस्टमेंट क्यों करनी, राइट। तो इसमें जो है आपको आपके जो आप थाने घोड़बंदर में इन्वेस्ट करोगे उसके हाफ ऑफ रेट में आपको इसमें बहुत ज़्यादा लग्जरियस और ब्यूटीफुल फ्लैट्स अवेलेबल हो जाते हैं। आपको जो है 8 लेन नासिक हाईवे भी जस्ट वॉकिंग मिनट के दूरी पर है। तो मैं आपको बताना चाहूँगी एक बार आप ज़रूर आइए, ये प्रोजेक्ट विजिट करिए, आप आपका प्रॉस्पेक्टिव बदल दोगे। और एक प्लस पॉइंट मैं आपको बताना चाहूँगी, अगर आप इन्वेस्टमेंट के नज़रिए से देख रहे हो तो ये प्रॉपर्टी जो है आपको हाई डिमांड और हाई रिटर्न्स देती है इन फ्यूचर। के जो अपकमिंग प्रोजेक्ट है वो बहुत ज़्यादा आपको डिमांड देने वाले हैं इन फ्यूचर में इस प्रॉपर्टी के लिए। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी एक सेकेंड थॉट दीजिए और ये प्रॉपर्टी ज़रूर विजिट करिएगा, शायद आपका नज़रिया बदल जाए आपके इन्वेस्टमेंट को लेके। अगर हम siyara elite project के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको 1 BHK 2 BHK available हो जाते हैं, जिसकी स्टार्टिंग प्राइस सिर्फ 32.50 लाख ऑनवर्ड्स है और यहाँ का पोजीशन जो है आपको December 24 तक मिल जाएगा।
तो चलिए समझते हैं फ्लोर चार्ट के थ्रू हमारे कमर्शियल शॉप्स के बारे में और 1 BHK और 2 BHK के बारे में। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कमर्शियल्स को। तो कमर्शियल्स जो है ग्राउंड प्लस थर्ड तक आपको पूरा कमर्शियल देखने मिल जाता है और कमर्शियल में जो है आपको फर्स्ट फ्लोर पे जो है 10 शॉप्स देखने मिल जाती है। और आपको सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे बताना चाहूँगी, आपको ईच शॉप के साथ अटैच वॉशरूम मिल जाता है। कमर्शियल जो है A wing and B wing की एंट्री होगी, दोनों साइड से अलग से एंट्री मिल जाती है। कमर्शियल की एंट्री पूरी अलग से होगी और रेसिडेंशियल की एंट्री पूरी अलग से होगी। कमर्शियल के लिए आपको यहाँ पे टोटल 4 लिफ्ट्स भी दी गई है। तो कमर्शियल जो है टोटल 40 शॉप्स यहाँ पे कमर्शियल के लिए अवेलेबल है और मई 23 तक जो है आपको यहाँ पे कमर्शियल का पोजीशन मिल जाता है। तो चलिए जानते हैं अभी हमारे 1 BHK और 2 BHK के बारे में। तो 1 BHK और 2 BHK जो है वो A wing and B wing में डिवाइडेड है। टोटल एक फ्लोर पे जो है आपको 8 फ्लैट्स देखने मिल जाते हैं। जो कॉर्नर के फ्लैट्स होंगे वो 2 BHK होंगे और बाकी सब 1 BHK होंगे। तो चलिए देखते हैं 1 BHK flats के बारे में। तो जो 1 BHK है जिसका हॉल प्लस डाइनिंग जो है 9 बाई 15 की डायमेंशंस में बना हुआ है और इसमें जो है आपको अटैच बालकनी मिल जाती है। 1 BHK में जो हॉल है वो काफ़ी स्पेशियस, सुंदर है और बड़ा है। यहाँ पे स्पेस बहुत अच्छा अवेलेबल है। तो चलिए 1 BHK के हम अगर लिविंग प्लस डाइनिंग से जैसे ही एग्जिट लेते हैं, हम हमारे किचन की तरफ बढ़ते हैं। तो किचन जो है 7 बाई 8 के डायमेंशंस में बना हुआ है और इसमें भी आपको साथ में अटैच बालकनी देखने मिल जाती है और इसमें जो है आपको वॉशिंग मशीन के लिए भी आपका स्पेस अवेलेबल है। जो किचन है वो ग्रेनाइट बेस्ड किचन है। यहाँ पे जो है आपको बहुत ज़्यादा अच्छा स्पेस, मूविंग स्पेस अवेलेबल है। जो वॉश बेसिन है इसके लिए भी बहुत ज़्यादा अच्छे ब्रांड्स का यूज़ किया गया है। तो हमारे किचन से निकलते ही हम बढ़ते हैं हमारे बेडरूम की तरफ। हमारा बेडरूम जो है 9 बाई 1050 की डायमेंशन पे बना हुआ है और यहाँ पे जो है इसके साथ आपको अटैच बालकनी देखने मिल जाती है। स्टैंडिंग बालकनी है ये और इसके सामने ही आपको सेपरेट वॉशरूम भी मिल जाता है। तो ये था हमारा टोटल 1 BHK। तो 1 BHK से जैसे ही हम एग्जिट करते हैं हम बढ़ते हैं हमारे 2 BHK की तरफ। तो 2 BHK में जो है आपको एंटर करते ही एंट्री स्पेस मिल जाता है जो 4 बाई 50 की डायमेंशंस में बना हुआ है। जैसे ही हम हमारे एंट्री स्पेस से आगे बढ़ते हैं हमें हमारा 2 BHK का लिविंग प्लस डाइनिंग देखने मिल जाता है जो 9 बाई 18 की डायमेंशंस में बना हुआ है। तो बढ़ते हैं हमारे किचन की तरफ। हमारा किचन जो है 7 बाई 9 की डायमेंशंस में बना हुआ है। इसमें भी आपको अटैच बालकनी मिल जाती है और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा और सुंदर है और काफ़ी बड़ा आपको यहाँ पे किचन मिल जाता है। फर्स्ट किचन से जैसे ही हम एग्जिट लेते हैं हम बढ़ते हैं हमारी फर्स्ट बेडरूम की तरफ। जो फर्स्ट बेडरूम है वो 9 बाई 9 के डायमेंशंस में बना हुआ है और इसमें भी आपको अटैच बालकनी मिल जाती है और काफ़ी बड़ा और सुंदर है। यहाँ पे आप आपका किड्स प्ले भी किड्स रूम भी बना सकते हो, आप आपका खुद का एक गेमिंग रूम भी सेटअप कर सकते हो। जैसे चाहे आप आपका फर्स्ट बेडरूम कन्वर्ट कर सकते हो। बेडरूम फर्स्ट से निकलते ही हम हमारे मास्टर बेडरूम की तरफ एंटर करते हैं। देख सकते हो आप, मास्टर बेडरूम काफ़ी बड़ा और लग्जरियस है और ये जो है 9 बाई 13 की डायमेंशंस में बना हुआ है। इसमें जो है आपको एक एक्स्ट्रा पोर्च एरिया मिल जाता है विद बालकनी और यहाँ पे आपको अटैच वॉशरूम भी मिल जाता है। तो ये था हमारा पूरा प्रोजेक्ट। हमने प्रोजेक्ट बहुत अच्छे से एक्सप्लोर कर लिया है, प्रोजेक्ट के बारे में पूरी जानकारी ले ली है। अगर इसके अलावा भी आपको कोई क्वेश्चंस है तो नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट करिए, हम आपको रिस्पॉन्ड करेंगे, आपके क्वेश्चंस का आंसर देंगे। और अगर आपको और ज़्यादा क्वेरी है तो आप हमारा प्रोजेक्ट विजिट करिए ताकि आपकी सारे डाउट क्लियर हो जाए। और अगर आपको और कोई इशू है या और कोई डाउट आपको है तो आप कमेंट करिए, आपको अगर इमीडिएट आंसर चाहिए तो हम आपको रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस के लिए हमारे साथ बने रहिए। अगर आपने अपना घर ले लिया है तो अपने फ्रेंड, आपकी फैमिली, आपके कज़न्स अपने सपनों का घर लेने से ना चूके, इसलिए उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिएगा। और स्टे ट्यून विथ अस ताकि आपको ऐसे और अच्छे और बढ़िया प्रोजेक्ट्स और फ्लैट्स के बारे में जानकारी मिलती रहे। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले and stay tuned with us for further video. Thank you so much.